गोपालगंज से बड़ी खबर है। गोपालगंज में बड़ा नाव हादसा हुआ है, जिसमें दो दर्जन से अधिक लोगों के डूब जाने की आशंका है। नमस्कार, आप देख रहे हैं pratyeknewslive, मैं हूं आपके साथ रविशंकर। गोपालगंज में गंडक नदी पार करते हुए एक नाव ने पलटी मार दी है, जिसमें 25 लोग डूबने की बात सामने आ रही है। 25 लोग जो सभी किसान थे, खेती करने के लिए गंडक पार जा रहे थे, हर दिन जाते थे। आज अचानक से ये हादसा हुआ है और 25 लोग डूबे हैं। उसमें से एक व्यक्ति ने तैर कर जान बचाई है, जो खबरें सामने आ रही है उसके अनुसार 24 लोग अभी भी लापता हैं, जिनकी तलाश के लिए एसडीआरएफ की टीम काम कर रही है। हालांकि अभी तक किसी भी शव के मिलने की खबर सामने नहीं आई है। एसडीआरएफ की टीम अपना काम कर रही रही है और प्रशासन ने एनडीआरएफ को भी खबर किया है। ये मामला विशंभरपुर थाना क्षेत्र इलाके के लोग थे। कुचाईकोट एवं विशंभरपुर थाना क्षेत्र इलाके के किसान थे जो गंडक पार कर जा रहे थे। इसी दौरान बेतिया गोपालगंज सीमा स्थित भगवानपुर गांव के समीप नाव ने पलटी मारी गंडक में और सभी लोग जल समाधि ले लिए। एसडीआरएफ जैसे ही प्रशासन को सूचना मिली कि प्रशासन ने राहत एवं बचाव कार्य शुरू करवाने के लिए एसडीआरएफ को तुरंत वहां पर तैनात करवाया है और हालांकि अभी तक कोई सफलता मिलने की खबर नहीं है। आप इस खबर के लिए हमारे साथ बने रहें। जो भी नेक्स्ट अपडेट्स हम तक पहुंचेगा हम आप तक तुरंत पहुंचाएंगे।